तो हेलो दोस्तों, Nitish Allrounder के चैनल पे आप सभी लोगों का स्वागत है। हम आज लेक्चर वन शुरू करेंगे इलेक्ट्रिकल मशीन, ठीक है। इलेक्ट्रिकल मशीन पढ़ेंगे। और देखिए ये मेरा वीडियो देखने से आप लोगों को फ़ायदा ये होगा कि मैं अपने नोट्स का जो है कि पीडीएफ बना करके आप लोग को पढ़ाऊँगा, तो आप लोग को नोट्स बनाने में भी काफ़ी काफ़ी आसानी होगी और समझने में भी। तो चलिए हम टॉपिक शुरू करते हैं इलेक्ट्रिकल मशीन, ठीक है। इलेक्ट्रिकल मशीन में हम हमको क्या क्या पढ़ना है पहले अपना हम वो देख लेते हैं। तो देखिए हमें पढ़ना है ट्रांसफार्मर, फिर हमें पढ़ना है इंडक्शन मोटर, उसके बाद पढ़ना है हमें सिंक्रोनस मोटर, फिर देखिए पढ़ना है डीसी मशीन, उसके बाद पढ़ना है सिंगल फेज मोटर और कुछ पढ़ना है स्पेशल मशीन, ठीक है। ये है कुछ स्पेशल मशीन। तो देखिए दोस्तों ये आपको इतना चीज़ पढ़ना है और साथ-साथ आप लोग नोट्स भी बनाते चलिएगा, ठीक है। ये हमें इतना चीज़ पढ़ना है। तो हम सबसे पहले देखते हैं ट्रांसफार्मर के बारे में, ठीक है। ट्रांसफार्मर नंबर वन हम देखते हैं ट्रांसफार्मर। देखिए ट्रांसफार्मर को हिंदी में परिणामित्र या परिवर्तक भी कहते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है परिणामित्र या परिवर्तक भी कहते हैं, ठीक है। और देखिए ट्रांसफार्मर के यदि मैं डेफिनेशन बताऊं तो होता है transformer is a static device which transform electrical power from one electrical circuit to another electrical circuit without change in frequency with step up और step down the voltage with corresponding decrease on increase in circuit, ठीक है। ये कह रहे हैं कि transformer is a static device, ठीक है। Transformer is a static device मतलब ट्रांसफार्मर क्या है हमारा, एक स्टैटिक डिवाइस है। स्टैटिक मतलब क्या, रुका हुआ चीज़, मतलब इसमें कोई भी मूविंग पार्ट नहीं होता जो कि गति करे, घूमे, ठीक है। ऐसा ट्रांसफार्मर कोई पार्ट नहीं होता, ट्रांसफार्मर सिर्फ एक स्टैटिक डिवाइस है। देखिए which transform electrical power from one electrical circuit to another electrical circuit, ठीक है। ये कह रहा है कि ट्रांसफार्मर क्या है, जो कि जैसे देखिए कि ये क्या कह रहा है कि एक इलेक्ट्रिकल सर्किट से दूसरे इलेक्ट्रिकल सर्किट की तरफ ये अपने पावर को ट्रांसफॉर्म करता है, ठीक है। कैसे, देखिए ट्रांसफार्मर की वाइंडिंग ये मान लेते हैं हमसे प्राइमरी वाइंडिंग है और ये क्या है, सेकेंडरी वाइंडिंग है, ठीक है। ये बीच में कोर को दिखाता है दोस्तों। देखिए प्राइमरी वाइंडिंग में तो हमने सप्लाई दिया, प्राइमरी वाइंडिंग में हमने सप्लाई दिया एसी सप्लाई, लेकिन देखिए सेकेंडरी वाइंडिंग में हमें क्या मिलता है, वोल्टेज मिल जाता है। सेकेंडरी वाइंडिंग हमें वोल्टेज मिल जाता है, ठीक है। तो देखिए हमने सप्लाई दिया प्राइमरी वाइंडिंग में, लेकिन सेकेंडरी वाइंडिंग में वोल्टेज मिला, यानी कि इसमें यदि प्राइमरी वाइंडिंग में यदि मेरा पावर P1 हो तो सेकेंडरी वाइंडिंग में पावर क्या मिलेगा, P2 मिलेगा। और लेकिन देखिए ट्रांसफार्मर में चूंकि प्राइमरी साइड से सेकेंडरी साइड तक कोई पावर चेंज नहीं होती, इसलिए P1 बराबर क्या हो जाएगा मेरा, P2 हो जाएगा, ठीक है। यानी दोनों का पावर क्या होगा, इक्वल होगा। और देखिए कह रहा है कि ये एक इलेक्ट्रिकल, अ, सर्किट से पावर को जो है कि ट्रांसफर कर देता है दूसरे इलेक्ट्रिकल सर्किट में, यानी ये इलेक्ट्रिकल सर्किट नंबर वन और ये इलेक्ट्रिक सर्किट नंबर वन टू, ठीक है। ये वन है, ये टू है। चलिए तो आपको ये बात समझ में आया होगा। और देखिए इसमें मैं एक चीज़ और बता दूं कि देखिए यदि एक तरफ मान लीजिए मान लीजिए कि वोल्टेज कम है, ठीक है, प्राइमरी बाइंडिंग साइड वोल्टेज कम है और सेकेंडरी बाइंडिंग साइड अगर वोल्टेज क्या कर रहा है, वो ज़्यादा कर रहा है, ज़्यादा कर रहा है, जिसका मतलब क्या होगा, कम को ज़्यादा कर रहा है दोस्तों, तो वो क्या कहलाएगा, स्टेप अप कहलाएगा, ठीक है, स्टेप अप। यदि कम को ज़्यादा किया तो क्या कहलाएगा, स्टेप अप कहलाएगा, ठीक है। और देखिए यदि यदि वोल्टेज मेरा प्राइमरी साइड क्या हो, ज़्यादा हो और सेकेंडरी साइड वोल्टेज क्या दे, कम दे, तो ये क्या कहलाएगा, स्टेप डाउन कहलाएगा, ठीक है, स्टेप डाउन कहलाएगा। अब एक चीज़ और ध्यान दीजिए, देखिए यदि प्राइमरी साइड वोल्टेज कम हो और सेकेंडरी साइड वोल्टेज ज़्यादा दिया तो वो स्टेप अप तो कहलाया, लेकिन करस्पॉन्डिंग मतलब इसके साथ साथ देखिए जब प्राइमरी साइड वोल्टेज कम है तो करंट का मान ज़्यादा होगा, ठीक है। प्राइमरी साइड यदि वोल्टेज कम है तो करंट का मान ज़्यादा होगा और सेकेंडरी साइड अगर वोल्टेज ज़्यादा हो रहा है तो देखिए दोस्तों डेफिनेटली करंट का मान कम होगा, क्योंकि देखिए एक तरफ एक वैल्यू यदि कम है तो एक वैल्यू ज़्यादा हो रही है, और जस्ट इसका दूसरे साइड देखिए अगर एक वैल्यू अगर ज़्यादा हो रहा है तो उसका एक वैल्यू कम भी हो रहा है, ठीक है। इसीलिए ट्रांसफार्मर में पावर क्या हो जाती है, कांस्टेंट हो जाती है, ठीक है दोस्तों। इसीलिए ट्रांसफार्मर में पावर कांस्टेंट हो जाती है, क्योंकि एक तरफ करंट यदि ज़्यादा है तो दूसरे तरफ करंट कम होके और वोल्टेज को बढ़ाकर उसको क्या करता है, बैलेंस कर देता है, ठीक है। और चलिए देखिए इस तरह हम एक चीज़ और ध्यान देते हैं, आपको ये तो समझ में आएगा लाइन ना कि विथ करस्पॉन्डिंग डिक्रीज और increase in current in sorry in circuit, मतलब कि आपका प्राइमरी साइड यदि करंट डिक्रीज है, कम है, तो सेकेंडरी साइड जाके करंट क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा, बढ़ जाएगा, ठीक है। और प्राइमरी साइड यदि इंक्रीज है तो सेकेंडरी साइड जाके क्या हो जाएगा, आपका डिक्रीज हो जाएगा। चलिए तो अब हम एक चीज़ और जान लेते हैं। देखिए दोस्तों ये सब बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अब एक चीज़ हम हम लोग और जान लेते हैं कि यदि देखिए यदि प्राइमरी इसके यदि देखिए यदि इसके प्राइमरी साइड हमने सप्लाई दिया, हमने सप्लाई दिया और सप्लाई की फ्रीक्वेंसी जो है वो 50 हर्ट्ज है, ठीक है, 50 हर्ट्ज है, तो ये सेकेंडरी साइड भी फ्रीक्वेंसी हमें 50 हर्ट्ज ही मिलता है। इस बात का ध्यान दीजिएगा दोस्तों, ट्रांसफार्मर में न ही पावर चेंज होती है और न ही फ्रीक्वेंसी चेंज होती है। ये बात आप लोग बहुत अच्छे से गौर करिएगा कि ट्रांसफार्मर में न ही पावर चेंज होती है और न ही फ्रीक्वेंसी चेंज होती है, ठीक है। चलिए तो ये अब उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को समझ में आया होगा। चलिए, और ये दोस्तों मैं ये भी बताऊंगा कि फ्रीक्वेंसी चेंज क्यों नहीं होती है, ठीक है। चलिए तो अब हम देखते हैं स्टैटिक डिवाइस, कि स्टैटिक डिवाइस ये क्यों है, ट्रांसफार्मर स्टैटिक डिवाइस क्यों है। देखिए तो ट्रांसफार्मर स्टैटिक डिवाइस इसलिए है because there is no any moving और रोटेशनल पार्ट, मतलब ट्रांसफार्मर में इसमें कोई मूविंग या घूमने वाली भाग नहीं होती है, ठीक है, यानी रोटेटिंग पार्ट नहीं होती है, ठीक है। That's why there is no any rotational loss. और देखिए यदि इसमें कोई रोटेशनल या मूविंग पार्ट नहीं है, कोई घूमने वाली अगर बात ही नहीं है, तो देखिए दोस्तों इसमें रोटेशनल लॉस भी नहीं होगा, ठीक है, रोटेशनल लॉस भी नहीं होगा, क्योंकि भाई यदि कोई घूमने वाली बात ही नहीं है ट्रांसफार्मर में तो काहे को भैया हमारा रोटेशनल लॉस होगा, बताइए। देखिए रोटेशनल लॉस के दो भाग होते हैं, एक होता है विंडेज लॉस और एक होता है फ्रिक्शन लॉस, ठीक है, विंडेज लॉस फ्रिक्शन लॉस। तो फ्रिक्शन लॉस मतलब हो गया आपका घूमने वाली चीज़, ठीक है, मतलब कि कोई भी यदि घूमने से, जैसे कि देखिए आपका मोटर की मैं बात करूं, सिंक्रोनस मोटर चाहे इंडक्शन मोटर, कोई भी मोटर की मैं बात करूं, देखिए उसमें क्या होता है, बेयरिंग पे जो शाफ्ट होता है और शाफ्ट पे जो हमारा आर्मेचर होता है, वो आर्मेचर क्या होता है, घूमता है। तो घूमने से क्या होता है, देखिए लॉस होता है, ठीक है। लेकिन ट्रांसफार्मर में ऐसी कोई बात नहीं है, कोई रोटेशनल लॉस नहीं होता है, इसलिए ट्रांसफार्मर की इफिशियंसी भी अच्छी होती है मोटर की तुलना में, ठीक है। यही सबसे बड़ा कारण है दोस्तों। चलिए अब हम आपको समझ आया ना कि रोटेशनल लॉस कितने प्रकार का होता है, दो प्रकार का, एक विंडेज लॉस और एक फ्रिक्शन लॉस, ठीक है। चलिए तो अब हम थोड़ा सा इसमें एक छोटा सा थोड़ा सा क्वेश्चन है, उस क्वेश्चन को हम देखते हैं कि देखिए क्वेश्चन कह रहा है, question why the transformers efficiency is very high, मतलब कि ट्रांसफार्मर की, की जो दक्षता है वो एकदम अधिक, बहुत ज़्यादा अधिक क्यों होती है। इसका आंसर हम बताएंगे, because there is no any rotational loss a well design, ठीक है। देखिए मतलब, मतलब कि ट्रांसफार्मर में कोई भी रोटेशनल लॉस यानी घूमने वाली कोई भी घर्षण लॉस नहीं होती है, इसके लिए इसी वजह से ट्रांसफार्मर की जो इफिशियंसी है वो क्या है, वो बहुत अच्छी होती है, ठीक है। अब देखिए, और आपको एक थोड़ा सा स्टार वाली बात, मतलब इंपॉर्टेंट बात जान लीजिए कि a well designed power transfer having कितना होता है, मतलब एक यदि अच्छी पावर ट्रांसफार्मर है, ठीक है, एक अच्छी पावर ट्रांसफार्मर जो डिज़ाइन की जाती है उसकी इफिशियंसी होती है 98%। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों, ये आपके एग्जाम में सीधे पूछ लेता है। 98% यदि पावर ट्रांसफार्मर है तो उसकी इफिशियंसी 98% होती है, ठीक है। ये सब आप नोट्स बनाते हुए चलते चलेंगे और सब कुछ समझते हुए चलेंगे, ठीक है दोस्तों। यदि आपको ये सब देखने के दौरान यदि कोई भी प्रॉब्लम आती है तो मेरे को कमेंट में बताइए, मैं जब अगली लेक्चर डालूंगा तो उसमें वो चीज़ आपको मेंशन कर दूंगा, बता दूंगा, ठीक है। चलिए अब हम देखते हैं आगे। देखिए हमारा जो ट्रांसफार्मर होता है, ठीक है, ट्रांसफार्मर जो होता है यानी ट्रांसफार्मर का यदि ये, ये क्या दिखाया गया दोस्तों, ये कोर दिखाया गया है, ठीक है। ट्रांसफार्मर का जो कोर होता है देखिए वो होता है laminated high silicon steel. Transformer का जो कोर बना होता है लेमिनेटेड हाई सिलिकॉन स्टील, ठीक है। चलिए ये तो हो गया आपका सब दोस्तों, बनाते चलिएगा। चलिए अब देखते हैं, थोड़ा सा देखिए, यदि ये ट्रांसफार्मर का क्या है, कोर है, तो कोर का जो दोस्तों देखिए ये वाला जो भाग होता है, ये जो ट्रांसफार्मर का जो कोर है, ठीक है, इसका जो देखिए जो ये वाला भाग होता है, ठीक है, ये भाग, ये भाग कहलाता है limb, L I M B, ठीक है, लिम्ब कहलाता है। देखिए दोस्तों वहाँ नोट्स पे लिखा हुआ है, ठीक है। और देखिए, देखिए और जो ये जो ऊपर वाला जो भाग होता है, ये भाग, ये भाग कहलाता है योक, ठीक है, इसको कहते हैं योक। ये वाला भाग कहलाता है लिम्ब और ये वाला भाग कहलाता है योक, ठीक है। देखिए योक जो होता है वो 10 से 15 परसेंट हाई होता है, मतलब यानी कि योक का जो एरिया होता है, क्षेत्रफल, वो 10 से 15 परसेंट हाई होता है। किसकी तुलना में? लिम्ब की तुलना में, ठीक है। लिम्ब से द, लिम्ब से 10 से 15 परसेंट हाई बनाया जाता है योक को, ठीक है। इस बात को आप ध्यान दीजिएगा। इसके बाद देखिए थोड़ा सा स्टार बना कुछ पॉइंट देख लीजिए। लेमिनेटेड कोर में, laminated core is made to reduce the eddy current loss, ठीक है। जो लेमिनेटेड जो कोर होता है, यानी इस कोर को हम क्या करते हैं, एक देखिए कई, कई ठो कोर होते हैं, आप छोटे छोटे ट्रांसफार्मर खोल के देखे होंगे, कईयों कोर होते हैं, उनको क्या करते हैं, लेमिनेशन कर करके एक दूसरे कोर को आपस में चिपकाया जाता है। दोस्तों ये क्यों होता है? क्योंकि इससे ईडी करंट लॉस बहुत कम हो जाता है, ठीक है। इससे क्या होता है, ईडी करंट लॉस बहुत कम हो जाता है। तो आप इस बात को नोट, नोट करते चलिएगा। चलिए हम देखते हैं, चलिए हम देखते हैं कि कोर लॉस और आयरन लॉस क्या होता है, ठीक है। कोर लॉस और आयरन लॉस, तो देखिए दोस्तों जो लॉसेस कोर में होता है वही कहलाता है कोर लॉस, और इसको आयरन लॉस भी कहते हैं और इसी को कांस्टेंट लॉस भी कहते हैं, ठीक है। इसी को कांस्टेंट लॉस भी कहते हैं। कांस्टेंट लॉस दोस्तों इसलिए कहते हैं कि ये लॉस जो है वो लोड पे डिपेंड नहीं करता, चाहे ट्रांसफार्मर हमारा लोड पे हो चाहे नो लोड पे हो, मतलब कि ट्रांसफार्मर के सेकेंडरी साइड पे हम कोई लोड जोड़े हों या न जोड़े हों, लेकिन ये लॉस होता रहता है, जिसको कहते हैं कांस्टेंट लॉस या कोर लॉस या आयरन लॉस, ठीक है। तो चलिए देखिए ट्रांसफार्मर में देखिए जो कोर लॉस या आयरन लॉस होता है, इनके दो भाग होते हैं। कौन कौन होते हैं? एक होता है हिस्टेरिसिस लॉस जिसको डिनोट किया गया है डब्ल्यू एच से, एक होता है ईडी करंट लॉस जिसको डिनोट किया गया है डब्ल्यू ई से, ठीक है। देखिए डब्ल्यू एच यानी hysteresis loss equal to formula दिया गया है नीटा, देखिए इसको कहते हैं नीटा, ठीक है, नीटा। तो इसका फार्मूला है नीटा बी मैक्स के power 1.6 into F into volume, ठीक है। वॉल्यूम मतलब क्या है? वॉल्यूम मतलब हमारे कोर का जो है कि वो आयतन है, ठीक है। और देखिए एफ जो है ये फ्रीक्वेंसी है, यानी जो भी हम सप्लाई फ्रीक्वेंसी दे रहे हैं, ठीक है। और बी मैक्स यानी क्या है, ये आपका है फ्लक्स डेंसिटी, ठीक है। मतलब कि आपका जो बाइंडिंग के थ्रू जो भी फ्लक्स उत्पन्न हो रहा है, तो फ्लक्स बनने से दोस्तों मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी होता है। बी मैक्स फार्मूला जानते होंगे, होता है B equal to phi by A. तो यदि फ्लक्स का मान ज़्यादा होता है तो फ्लक्स डेंसिटी का मान भी ज़्यादा होता है, ठीक है। तो ये है यहाँ पर आपका फ्लक्स डेंसिटी बी मैक्स। और देखिए यहाँ पे आयरन लॉस का एक पार्ट होता है ईडी करंट लॉस, तो इसका फार्मूला मतलब ये समानुपाती होता है नीटा बी मैक्स का square F square T square. यहाँ पर दोस्तों टी जो है वो थिकनेस है, ठीक है। कोर का जो है वो क्या है, थिकनेस है, और ये क्या है, वॉल्यूम, ठीक है, वॉल्यूम आयतन। चलिए अब हम समझते हैं लिम्ब को। हम लिम्ब को समझते हैं तो देखिए दोस्तों लिम्ब में कितना फ्लक्स डेंसिटी है, यानी बी मैक्स, और जानते हैं बी मैक्स बराबर फाइव मैक्स इंटू अपान में आयरन एरिया, मतलब कि आयरन कोर जो, जो हमारा जो वो है कोर, कोर का एरिया, ठीक है। चलिए तो बी मैक्स बराबर फाइव मैक्स अपान आयर वो एरिया है। तो अच्छा देखिए फाइव मैक्स कब होगा, जब मान लीजिए सप्लाई हमारी हाई पे है, ठीक है, ऐसे एसी सप्लाई हम इनपुट देते हैं तो ये वाला एरिया, यानी यहाँ पे जब सप्लाई हमारी जब हाई होगी, करंट हमारा का मान जब यहाँ पे हाई होगा, तो यहाँ पे जब हाई होने से यहाँ पर सबसे ज़्यादा फ्लक्स बनेगा, और सबसे ज़्यादा फ्लक्स बनेगा यानी फाइव मैक्सिमम बनेगा, और जिस जब सबसे ज़्यादा फ्लक्स होगा उसी समय सबसे ज़्यादा फ्लक्स डेंसिटी भी होगा। तो यदि मैं मान लूँ कि किसी क्षण फाइव मैक्सिमम हो, सबसे ज़्यादा फ्लक्स हो, तो उस क्षण क्या होगा, बी मैक्स होगा, यानी फ्लक्स डेंसिटी का डेंसिटी का मान भी सबसे अधिक होगा। तो फार्मूला जानते हैं आप, होता है B equal to phi upon A, ठीक है। तो यहाँ पे मैं लिम्ब की बात करूँ तो आप देखते हैं, देखे थे कि लिम्ब में जो कि एरिया था योक से क्या था, कम था, योक से कम था। यदि एरिया का मान यहाँ पे दोस्तों कम होगा, यहाँ पे अगर एरिया का मान कम होगा तो फ्लक्स डेंसिटी का मान क्या होगा, ज़्यादा होगा, ठीक है। यानी यही, यही जो है कि लिम्ब से ही जो क्या जाता है हमारा फ्लक्स जाता है, और सेकेंडरी बाइंडिंग में कापरों को जो है कि जो सेकेंडरी बाइंडिंग जो होती है उसमें काट करके क्या करता है, सेकेंडरी साइड ईएमएफ जनरेट करवाता है, ठीक है। तो इसमें आपको एक चीज़ तो मालूम चल गया ना कि लिम्ब में जो है कि फ्लक्स डेंसिटी का मान क्या होगा, ज़्यादा होगा, क्योंकि लिम्ब का जो एरिया है वो एरिया क्या है, कम है, ठीक है। तो देखिए यदि बी, हाँ चलिए ठीक है, अब हम बात करते हैं, चलिए एक चीज़ और देखिए दोस्तों, इसमें देखिए लिम्ब में यदि बी मैक्स का मान ज़्यादा होगा, ठीक है, बी मैक्स का मान ज़्यादा होगा तो हिस्टेरिसिस लॉस और ईडी करंट लॉस भी हमारा किसमें ज़्यादा होता है, तो हिस्टेरिसिस लॉस और ईडी करंट लॉस हमारा सबसे ज़्यादा लिम्ब में ही होता है, ठीक है, क्योंकि देखिए बी मैक्स का मान ज़्यादा हो जाएगा, एरिया कम, बी मैक्स का मान ज़्यादा, तो यहाँ पे बी मैक्स का मान यदि ज़्यादा बताएंगे तो हिस्टेरिसिस लॉस और ईडी करंट लॉस भी क्या होगा, दोनों में ज़्यादा होगा। चलिए ठीक है, अब आगे हम देखते हैं।
चलिए आगे हम देखते हैं। देखिए दोस्तों, ये एक ट्रांसफार्मर को दिखाया गया है, ठीक है। ये कोर है, ये आपका देखिए कोर है, ठीक है, और कोर पे चलिए ये कोर है, कोर पे देखिए आपका ये प्राइमरी बाइंडिंग है, ठीक है, इधर साइड प्राइमरी बाइंडिंग है और ये जो बाइंडिंग है ये क्या है, सेकेंडरी बाइंडिंग है, ठीक है। तो देखिए यदि हम सप्लाई दिए हुए हैं ट्रांसफार्मर पे, यदि देखिए हम सप्लाई यहाँ पे दिए हुए हैं और सेकेंडरी साइड मान लीजिए स्विच क्या है, ओपन है। स्विच यानी ओपन का मतलब क्या हुआ, मतलब कि लोड क्या है, डिसकनेक्ट है, लोड कोई लोड जोड़ा गया नहीं है। जब कोई लोड ही नहीं जोड़ा है दोस्तों तो इसी कंडीशन को कहते हैं कि ट्रांसफार्मर हमारा नो लोड पे है, ठीक है। ट्रांसफार्मर क्या है, नो लोड पे है। देखिए यहाँ पे नो लोड लिखा गया है, ठीक है, नो लोड पे है। तो देखिए दोस्तों ऐसी कंडीशन में ट्रांसफार्मर में ट्रांसफार्मर के प्राइमरी बाइंडिंग में से एक आई not current flow होती है। आई नॉट का मतलब क्या, no load current. I naught को ही कहते हैं नो लोड करंट, ठीक है। तो एक आई not current flow होती है। आई नॉट क्यों फ्लो हो रही है, क्योंकि हमारा ट्रांसफार्मर जो है कि वो क्या है, नो लोड पे है, कोई भी लोड ऐड नहीं है, मतलब यहाँ पे स्विच क्या है, ओपन है, सर्किट क्या है, खुला हुआ है। देखिए दोस्तों जब नो लोड करंट जाएगा और ये नो लोड का मान क्या होता है दोस्तों, तीन से पाँच percent of the rated full load current. No load में करंट का मान होता है तीन से पाँच परसेंट। जैसे दोस्तों अगर हम कहें कि अगर रेटेड करंट का मान हमारा जो है कि देखिए अगर हम कहें कि रेटेड करंट का मान सौ एम्पियर है, रेटेड करंट का मान सौ एम्पियर है, तो नो लोड, यदि लोड हटा दें नो लोड पे करंट का मान कितना हो जाएगा, तीन एम्पियर से पाँच एम्पियर, ठीक है, तीन एम्पियर से पाँच एम्पियर। आपको समझ में आ गया होगा कि तीन to three to five percent of the rated full load current का मतलब क्या हुआ। चलिए तो नो लोड करंट समझ आया ना, नो लोड तभी फ्लो होगा जब ट्रांसफार्मर हमारा क्या होगा, नो लोड पे होगा, ठीक है। चलिए तो अब हम थोड़ा सा आगे बताते हैं अब आपको। चलिए यहाँ देखिए, यहाँ पे चलिए यहाँ पे देखिए, यहाँ पे अगर मैं कहूँ, हाँ यहाँ पे देखिए आपका जो हिस्टेरिसिस लॉस जो था, जो हिस्टेरिसिस लॉस है देखिए वो बी मैक्स पे डिपेंड कर रहा था, आपको ऊपर मैंने बताया था, और ईडी करंट लॉस भी किस पे डिपेंड करेगा, बी मैक्स पे डिपेंड करेगा। तो ठीक है, चलिए अब हम योक की बात करें तो देखिए योक में, योक में जो उसका एरिया होता है योक का, वो 10 से 15 परसेंट क्या होता है, ज़्यादा होता है किसकी तुलना में, लिम्ब की तुलना में। यदि इसका एरिया ज़्यादा होगा तो देखिए यो, लिम्ब की तुलना में इसमें फ्लक्स डेंसिटी का मान भी क्या होगा, कम होगा, ठीक है, फ्लक्स डेंसिटी का मान कम होगा। तो, तो यहाँ पे आपको एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट मिल गया कि फ्लक्स डेंसिटी का मान सबसे ज़्यादा किस में होता है, तो लिम्ब में होता है, योक में कम होता है, ठीक है। अब क्यों कम होता है दोस्तों, ये मैं आपको बता दिया। चलिए अब हम आगे देखते हैं।
चलिए ये हम देखते हैं अब। देखिए लिम्ब में फ्लक्स डेंसिटी का मान क्या होता है दोस्तों, ज़्यादा होता है, ठीक है। देखिए लिम्ब में फ्लक्स डेंसिटी का मान क्या होता है, ज़्यादा होता है, और योक में फ्लक्स डेंसिटी का मान क्या होगा, कम होगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे बताया गया है कि देखिए योक में कम तीर बना हुआ है और लिम्ब में ऊपर ज़्यादा का तीर बना हुआ है, ठीक है। तो समझ गए होंगे आप लोग। चलिए अब हम आगे चलते हैं। देखिए देखिए यदि बी मैक्स का मान कम होगा तो हिस्टेरिसिस लॉस भी कम होगा, और बी मैक्स का मान यहाँ भी कम होगा तो ईडी करंट लॉस भी कम होगा, क्योंकि ये डायरेक्टली क्या है, प्रोपोर्शनल है, ठीक है, एक दूसरे के समानुपाती हैं। तो core loss will further reduce, ठीक है, मतलब योक में से कोर लॉस क्या हो जाता है, रिड्यूस हो जाता है, ठीक है, कोर लॉस रिड्यूस हो जाता है। चलिए रिड्यूस मतलब ख़त्म हो जाता है या कम हो जाता है। चलिए हम आपको फिर से बोल दे रहे हैं कि कोर लॉस को ही कहते हैं आयरन लॉस या इसी को कहते हैं कांस्टेंट लॉस, क्योंकि ये लोड पे डिपेंड नहीं रहता, चाहे ट्रांसफार्मर आपका लोड पे हो चाहे नो लोड पे हो, कोर लॉस होता ही रहता है, ठीक है। और कोर लॉस को देखिए, चूँकि नो, जब ट्रांसफार्मर नो लोड पे है फिर भी आपका कोर लॉस होगा ही, और लोड पे रहेगा तो भी होगा। तो नो लोड में करंट कौन सा था, आई नॉट, ठीक है, और ये इसका रेटिंग कितना था, तीन से पाँच percent of the rated full current, ठीक है। तो आई नॉट ही जिम्मेदार होता है किसके लिए, आ, आपका आयरन लॉस या कोर लॉस के लिए। ये आगे मैं आपको सेकेंड लेक्चर में बताऊंगा। ये आपका फर्स्ट लेक्चर था, आज ही मैंने मशीन शुरुआत किया है अभी। अ, दोस्तों मुझे उम्मीद है कि वीडियो आपको समझ में आया होगा, और यदि आपको कोई कंटेंट अगर इसमें नहीं समझ में आता है तो मुझे ज़रूर कमेंट कीजिए, मैं लेक्चर टू में उसको मेंशन कर दूंगा, बता दूंगा, ठीक है। और देखिए चूँकि मैं आपको नोट्स बनाया बनाया भी दे रहा हूँ इस वीडियो में, तो आप भी साथ साथ नोट्स बनाइए, नोट्स बहुत अच्छी मिलेगी आपको, एक भी चीज़ छूटा छूटा नहीं मिलेगा। S S C J E, U P P C L, आपका R R B J E, कोई भी एग्जाम हो, बहुत हेल्पफुल साबित होने वाला है यह वीडियो दोस्तों, ठीक है। अगर आप नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक ज़रूर कीजिए और शेयर भी कीजिए, ठीक है। तो चलिए बाय बाय दोस्तों, thank you.